तो आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं MCB changer का कनेक्शन कैसे करते हैं। जी हाँ दोस्तों, MCB changeover का कनेक्शन कैसे किया जाता है इस वीडियो में आप लोगों को कम्प्लीटली जानकारी मिल जाएगी। MCB changer वहाँ पे लगाया जाता है जहाँ पे जनरेटर का भी सप्लाई देना हो या मेन सप्लाई भी देना हो, वहाँ पे हमें MCB changer का यहाँ पे यूज किया जाता है। तो नीचे हमारा जनरेटर की सप्लाई रहेगी और ऊपर हमारी मेन सप्लाई की, ठीक है गाइस। और इधर हमारी आउटपुट की वायर आएगी, लोड की वायर। ये जो MCB changer है 40 एम्पियर का है और ये Anchor कंपनी का है। किसी भी कंपनी का मैं यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ, केवल आपके नॉलेज के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, ठीक है गाइस। तो चलिए हम फटाफट यहाँ पे कनेक्शन कर लेते हैं। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस कीजिए। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं स्क्रू को यहाँ पे सबसे पहले ओपन कर लेना है। तो सबसे पहले लोड का कनेक्शन करेंगे, यानी घर में जो लोड देना है, ठीक है, उसका कनेक्शन करेंगे। तो हम यहाँ पे एक बल्ब लगा के आपको कनेक्शन करके दिखलाएंगे। देख सकते हैं ये वाली जो वायर है लोड की वायर है, आप कोई सा भी लोड देख सकते हैं। आपके घर में जितना भी लोड है आप आसानी से दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है गाइज। इस तरह से आपका लोड का कनेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने कनेक्शन कर लिया है। स्क्रू को फुल टाइट करना है, कभी भी वायरिंग करें आप तो स्क्रू को लूजिंग ना रखें। देख सकते हैं ये लोड वाली हमारी वायर है। तो आउटपुट का कनेक्शन हमने यहाँ पे कर लिया है, अब इनपुट का कनेक्शन करना है। तो स्क्रू को सबसे पहले ओपन कर लेंगे, देख सकते हैं इस तरह से आपको ओपन कर लेना है। और नीचे की तरफ हमारी जनरेटर की यहाँ पे सप्लाई रहेगी, देख सकते हैं गाइज। तो इसके लिए मैं यहाँ पे ब्लैक कलर का वायर यहाँ पे यूज कर रहा हूँ दोनों, ये हमारी जनरेटर की वायर है। तो इन वायरों को निचले वाले पॉइंट पे हम कस देंगे, देख सकते हैं गाइज। तो इस तरह से आपको भी कस लेना है। उसके बाद दूसरी वायर को भी हम कस लेते हैं, देख सकते हैं। स्क्रू को फुल टाइट करना है, लूजिंग नहीं रखना है। अब हमारी जनरेटर का कनेक्शन यहाँ पे हो चुका है, ठीक है। अब उसके बाद मेन सप्लाई का हम कनेक्शन करेंगे। तो हम यहाँ पे ब्लैक कलर और येलो कलर का वायर यहाँ पे यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो सेम उसी प्रकार से हमें कनेक्शन कर देना है ऊपर वाले भी पॉइंट में। अगर आपके मन में किसी तरह का सवाल होगा, सुझाव होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो देख सकते हैं मेन हमारी सप्लाई का भी कनेक्शन यहाँ पे कर लिया है, जनरेटर का भी कनेक्शन यहाँ पे हो चुका है और मेन सप्लाई का भी हमने यहाँ पे कनेक्शन कर लिया है। देख सकते हैं गाइज, ऊपर वाला हमारा मेन सप्लाई है, ठीक है, लाइन का, और ये हमारा दोनों जनरेटर का है। तो चलिए अब इसमें हम सप्लाई देते हैं, अब उसके बाद चेक करते हैं।
तो होल्डर में बल्ब को लगा ले रहे हैं, देख सकते हैं। अब उसके बाद एमसीबी को नीचे की तरफ डाउन करना है, देख सकते हैं। तो ये हमारा जनरेटर से काम करेगा, क्योंकि नीचे सप्लाई दिया है, बीच में कर रहे हैं तो ऑफ हो जा रहा है, ऊपर कर रहे हैं तो हमारी ये लाइन से है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को जानकारी मिल गया होगा कि MCB changer का कनेक्शन कैसे करते हैं और ये किस तरह से काम करता है, PVC pipe से किस तरह से extension board बनाया जाता है। मैंने उस पर एक वीडियो बनाया है, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप लोग ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।